एक तरफ जदयू वाले अपने सांसद और विधायक को पटना में बुला रहे हैं, मीटिंग करने की चर्चा चल रही है। दूसरी तरफ आरजेडी वाले अपने सारे विधायकों को पटना बुला रहे हैं, कांग्रेस वाले भी सारे विधायकों को पटना बुला रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ भाजपा ने अपने बड़े-बड़े नेताओं को दिल्ली बुला लिया है। मतलब ये कि भाजपा अब ये समझ चुकी है कि सरकार बचने वाली नहीं है और उनको पता लग गया है कि nitish kumar 2015 में जैसे महागठबंधन में शामिल हुए थे, वैसे ही nitish kumar लालू यादव के सुपुत्र तेजस्वी यादव के साथ सरकार बना लेंगे। भाजपा ने एक चाल चला और राज्यपाल को बुला लिया दिल्ली। लेकिन उसके बाद अभी सबसे बड़ी खबर यही है कि शहनवाज हुसैन, नितिन नवीन, भाजपा के नेता रविशंकर प्रसाद और सतीश चंद्र दुबे दिल्ली रवाना हो चुके हैं। और इसका साफ-साफ मतलब यही है कि भाजपा ये जान चुकी है कि भले हम राज्यपाल को दिल्ली बुला लें, लेकिन अगर सरकार गिरने वाली है और नीतीश जी मन बना चुके हैं तो उनको कोई भी नहीं रोक सकता है। आप इस बात को समझिएगा, शहनवाज हुसैन उद्योग मंत्री हैं, नितिन नवीन मंत्री हैं, रविशंकर प्रसाद और सतीश चंद्र दुबे भी बड़े नेता कहे जाते हैं और इन सारे लोगों को अगर दिल्ली तलब किया गया है तो कहीं ना कहीं कोई बात जरूर होगी। भाजपा का शीर्ष नेतृत्व ये जान चुका है कि अब nitish kumar रुकने वाले नहीं हैं और nitish kumar ने ये मन बना लिया है कि हमको भाजपा के साथ बिहार में गठबंधन में सरकार नहीं चलाना है। उसके बाद समझ लीजिए तेजस्वी यादव वाला खेल। तेजस्वी यादव भी अपने सारे विधायकों को बुला रहे हैं पटना और कहा यह जा रहा है कि तेजस्वी यादव अपने सारे विधायकों को कहेंगे कि अब सरकार गिरने वाली है, हम लोग सरकार में आने वाले हैं और हो सकता है कि तेजस्वी यादव nitish kumar के नाम पर राजी भी हो जाएं और तेजस्वी यादव उप मुख्यमंत्री बनेंगे और nitish kumar मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे रहेंगे। भाजपा वाले ये सब बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए सबसे पहले उन्होंने राज्यपाल फागू चौहान को दिल्ली बुला लिया। राज्यपाल साहब के जाने से कई तरह का अड़ंगा लग गया nitish kumar और तेजस्वी यादव की प्लानिंग में, क्योंकि देखिए अगर इस्तीफा देना होता है nitish kumar को तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए, तब भी राज्यपाल साहब की जरूरत है। अगर nitish kumar चाहते हैं भाजपा के सारे मंत्री को बर्खास्त करना, तब भी उनको राज्यपाल की जरूरत है। और जब राज्यपाल बिहार के फागू चौहान जी बिहार में रहेंगे ही नहीं, तब nitish kumar के प्लान में अड़ंगा लग जाएगा। लेकिन बड़ी खबर यह है कि शहनवाज हुसैन, नितिन नवीन, रविशंकर प्रसाद और सतीश चंद्र दुबे को अगर भाजपा ने दिल्ली तलब किया है तो कहीं ना कहीं भाजपा को अब यह अंदाजा हो चुका है कि अब nitish kumar उनके साथ गठबंधन में सरकार नहीं चलाएंगे। और इसी का नतीजा है कि शहनवाज हुसैन को, नितिन नवीन को, सतीश चंद्र दुबे को, रविशंकर प्रसाद को दिल्ली तलब किया गया है और हो सकता है कि उनसे राय मशवरा लिया जाए कि आगे क्या करना है, क्या वाकई में nitish kumar से कोई मीडिएटर बनकर बातचीत कर सकता है, क्या nitish kumar अब मन बना चुके हैं और कुछ नहीं हो सकता है, क्या सरकार वाकई में गिर जाएगी। और इन सारे बातों को लेकर अगर भाजपा के बड़े नेता, बड़े मंत्री अगर दिल्ली पहुंच रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब यह स्पष्ट हो चुका है कि बिहार में राजनीतिक अस्थिरता है और जिस बात की चर्चा पिछले तीन दिनों से चल रही है वो सच साबित हो सकता है। कांग्रेस, जदयू और राजद, ये तीनों पार्टियां अपने अपने विधायकों और सांसदों को पटना में रहने के लिए बोल चुकी हैं और भाजपा जिसका बेस Delhi है वो अपने सारे पार्टी के मंत्री और बड़े नेताओं को Delhi बुला रही है। जदयू ने कहा है कि कल मीटिंग है, लेकिन लल्लन बाबू ने आकर यह कह दिया कि आरसीपी सिंह वाले प्रकरण को लेकर है। राजद और कांग्रेस ने कुछ बताया नहीं है, लेकिन अचानक अगर राजद, कांग्रेस और जदयू मीटिंग कर रहे हैं और खबर भी ये चल रही है कि जदयू, कांग्रेस और राजद यानी कि जदयू अब महागठबंधन के साथ मिलकर सरकार बनाने वाली है, तो कहीं ना कहीं इस बात पर मुहर लग जाती है कि अब सारे विधायकों को इसीलिए बुलाया जा रहा है ताकि उनको इंफॉर्मेशन दिया जा सके कि सरकार बदलने वाली है, अब राजद के साथ जदयू मिलकर सरकार बनाएगी। और इसी को लेकर अब भाजपा के मंत्री लोग Delhi जाना शुरू कर चुके हैं और अगर ये लोग Delhi जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब ये स्पष्ट हो चुका है कि nitish kumar से ये लोग खौफ खा रहे हैं। nitish kumar ने जो प्लानिंग की है, अब इन लोगों को लग रहा है कि nitish kumar अगर अपने प्लानिंग में सफल हो गए तो भाजपा bihar me satta से बेदखल हो जाएगी और अगर ऐसा होता है तो तेजस्वी यादव और nitish kumar की जोड़ी 2024 और 2025 में भाजपा को बर्बाद करने के लिए काफी है। बाकी शहनवाज हुसैन, नितिन नवीन, सतीश चंद्र दुबे, रविशंकर प्रसाद और हो सकता है कि इनके अलावा बिहार के कई बड़े नेताओं को भाजपा ने Delhi बुलाया हो और वहां बुलाकर वो उन लोगों से बातचीत करने वाली हो और उसके बाद कोई मसला इस, इस मसला का हल निकाला जाएगा कि आखिर nitish kumar को कैसे समझाया जाए, किसी मीडिएटर के थ्रू उन तक बात पहुंचाई जाए। लेकिन अगर भाजपा वाले ये जान चुके हैं कि अब सब कुछ खत्म हो गया है तो हो सकता है कि एक आध दो दिन में सरकार गिर जाए। बहरहाल देखिए, वो जो अपडेट होगा आपको हम बताते रहेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।